आज की ये वीडियो Microsoft Excel को लेकर के बना रहा हूँ चुकि हमारे एक विवर हैं जिनका ये कहना है किसार टेक्स्ट वैलिडेशन कैसे लगाया जाए यानि बात वो रही है टेक्स्ट वैलिडेशन की तो ये कैसे किया जाएगा इक्सेल के अंदर तो इसी को समझना है तो सबसे पहले तो एक्सल को ओपन लेते हैं तो यहां से एक्सल को में उपन कर रहा हूं यह Microsoft Excel आपे ओण कर रहा हूं ठीक है और जैसे ओपन होगा तो यहां पर आते हैं तो यह ब्लैंक को वर्कबुक आपको बलेका क्लिक कर दीजेग आइप आईडी प्रूफ आईडी आईडी प्रूफ पी आर डबल ओ है यह लिग दिया हमने और नमबर कितने दिये जा सकते हैं इसमें ठीक है तो यहां पर जो है डॉक्युमेंट नमबर कर देते हैं तो यह कर देते हैं डॉक्युमेंट नमबर कर देते हैं और यह जो है मैक् 13 digits का हो सकता है तो यहां 13 digits मैं कर देता हूं और इसको close कर देता हूं दें एंटर करता हूं आप देखे यह कुछ तरीके से आ जाएगा इस तरीके के format में अब यहां पर आप नेम लिख लिएगा कोई भी नेम आप चाहे तो दे सकते हैं ठीक है तो यहां पर नेम तो बात में लेकिन पहले जाते हैं हम कहां पर यहां पर आ जाते हैं और यहां पर हमें डेटा वैलिडेशन का यूज तो हमें टेक्स्ट लेंथ पर चलना है यह जो दिया गया है यहां पर आपको क्लिक कर दीजेगा डेटा वालिडीशन के अंदर और जैसे इस तरीके से ओपन हो जाएगा टेक्ट लेंथ ठीक है अब जैसे टेक्स्ट लेंथ ओपन होगा तो आपको इसको आप चेंज कर सकते है ठीक है, तो यहां पर text length जिस हिसाब के आप देना चाहें, दे सकते हैं तो यहां पर फिलाल मैं equal to करने वाला हूँ, और equal to क्या करूंगा यहां पर देखें यह equal to है और equal to कर देता हूँ 12 या 13, 13 कर देता हूँ तो यहां पर 13 कर दिया है और ओके कर देता हूं और अब हम क्या करेंगे यहां पर आएंगे यहां पर आएंगे यहां पर आप देख सकते हैं यह अधार का नमबर इसका सब उसकी जिए लिखते हैं तो क्या 13 से अधिक भी जा सकता है तो यह तो अधिक ही जा रहा है देखिए यहां पर लेकिन जैसे ही एंटर करेंगे न तो यह message आपके सामने show हो जाएगा extra जाएंगे तो यह message आपको show होना ही होना है यह याद रखेगा तो extra आप नहीं 10 11 12 13 13 अंकों तक हम गये और enter कर दिया तो यहां पर यह accept कर रहा लेकिन एक दिक्कत और है इसमें जैसे 13 अंकों तक करते हैं तो यह इस format में बदल जाता है तो इस format को सही करने के लिए आप इतना हिस्सा जहां तक आपको यह करना है उतना select करके right click करिएगा फिर यहां से format sales पर जाईएगा जैसा ही format sales पर जाते हैं तो यहां पर आपको अलग-अलग format मिलेंगे तो इसे आप चाहिए तो नंबर बना सकते हैं और रोब के कर दिया जीरो रख दिया decimal places अब यहां से जो भी आप डालेंगे नंबर उसी के क्रम में यह आता चला जाएगा ठीक है